Rajasthan प्रदेश congress कमेटी के अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने प्रवासी श्रमिकों से मुलाकात की। पायलट ने Jaipur के 200 फीट बाईपास स्थित कमला देवी बुधिया स्कूल हीरापुरा में संचालित प्रवासी श्रमिक शिविर पहुंचकर उनका हाल जाना। इस दौरान पायलट ने श्रमिकों से उनका दर्ज दर्द साझा किया। परिवहन मंत्री और Jaipur शहर जिलाध्यक्ष प्रताप सिंह खाचरियावास भी उनके साथ मौजूद रहे। मीडिया से बातचीत करते हुए पायलट ने कहा कि उत्तर प्रदेश बॉर्डर पर congress पार्टी द्वारा भेजी गई सैकड़ों बसों और हजारों की संख्या में खड़े प्रवासी श्रमिकों को प्रवेश की अनुमति नहीं देकर यूपी सरकार नकारात्मक राजनीति का परिचय दे रही है। उन्होंने कहा कि प्रवासी श्रमिकों को अपने घरों पर पहुँचने से वंचित किया जाना दुर्भाग्यपूर्ण है। पायलट ने कहा कि यह समय प्रवासी श्रमिकों के प्रति अपने उत्तरदायित्व को समझने और उनके प्रति संवेदनशीलता रखते हुए उनकी पीड़ा को समझने का है। वर्तमान परिस्थिति के चलते प्रवासी श्रमिक बहुत परेशानी में है। उनके दुख दर्द को साझा करना हम सभी का सामाजिक दायित्व है।
Bharatpur Alwar बॉर्डर पे चले जाइए, वहाँ बसें खड़ी हैं, आज और बसें जा रही हैं। बसें 990 हैं, 1010, ये महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण ये है कि हमने बसें करा दी, उनको परमिशन नहीं दी गई। अब परमिशन जब प्रियंका गांधी ने पब्लिक में कहा मुख्यमंत्री महोदय से, तो उन्होंने कहा उन बसों को पहले लखनऊ भेजो, वहां से परमिट दी जाएगी। मतलब वो घुमाने का काम कर रहे हैं बजाय लोगों की मदद करने का। मैं समझता हूँ बड़ा दुखद है और जनता इस बात को याद रखेगी। इस संक्रमण को किसी भी कीमत पे हम ग्रामीण क्षेत्र में फैलने की इजाज़त नहीं दे सकते हैं। चाहे कुछ करना पड़े, हमें इसको यहाँ पर है कंटेनमेंट जोन, रेड जोन में रोकना पड़ेगा। और स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल हम लोगों ने डेवलप किया है राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर, पंचायत स्तर पर। हर जनप्रतिनिधि, हर अधिकारी, हर कर्मचारी इसमें लगा हुआ है कि ये संक्रमण गाँव में ना फैले। इस देश में अभी हमारा रिकवरी रेट अच्छा है, लेकिन गांव में हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इतना मजबूत नहीं है। अगर भगवान ना करे ये संक्रमण गांव में फैल गया तो समाज।